ktv के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके।
अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ktv official और मैं हूं हसन राना। नाज़रीन, आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं जनाब साबिक कादियानी आमिर मुनीर साहब। आप इनका जो वीडियो है हमारे चैनल पर पहले भी देख चुके हैं और लोगों ने वो बहुत पसंद किया और लोगों ने उस पर बड़े अच्छे कमेंट्स दिए, हमें बहुत अच्छे उस पर रिव्यूज़ आए, व्यूज़ आए। आमिर भाई, हम जो अक्सर लोग जो हैं उनके जहन में होता है कि जो कादियान है, जो कादियान है उधर क्या है, उधर मतलब ऐसी कादियानियों की कौन सी ऐसी इबादत गाहें हैं? मिर्ज़ा कादियानी की कब्र तो है वहाँ पे, लेकिन कादियानी इतने भाग भाग के कादियान क्यों जाते हैं? उनके नज़दीक कादियान का क्या मुकाम है? और वो नाउज़ बिल्ला वो तो जैसा कि हमने सुना है और बिल्कुल उनकी किताबों में मेरा सुना क्या मौजूद है कि वो उसको जो है नाउज़ बिल्ला जो है वो मक्का के बराबर कहते हैं, मदीना के बराबर समझते हैं रबवा को और कादियान को। तो इस बारे में बताइए कि कादियान को जब आप वहाँ पर इतना अरसा आप रहे, आप तकरीबन दो महीने से अरसा वहाँ पे आपने भी गुजारा वहाँ पे और ड्यूटी अहम मुकामात पे ड्यूटीज़ भी दी, तो आपने वहाँ पे क्या देखा और उधर सारा क्या माहौल था, उधर क्या एक्टिविटीज़ थी?
जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, सबसे पहले तो मैं नाज़रीन को ये बताता चलूँ कि कादियान जो है वो मैं 2014 में गया था और कादियान जाने की सबसे पहली जो बुनियादी वजह मेरी ये थी कि जब मैं पाकिस्तान में कादियानियत और इस्लाम का तकाबुल लिख रहा था कि कादियानियत और इस्लाम है क्या, तो उस सिलसिले में मैंने वो कादियानियत के वो अकायद जो मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के नज़रियात हैं कादियान के बारे में बिलखसूस, वो जब मेरी नज़रों के सामने से गुज़रे तो मैंने ये इरादा किया कि मैं कादियान जाऊँ।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैंने कादियान जाने का इरादा किया 2014 में मैं कादियान गया। तो कादियान का वीज़ा मैंने जनाब नगर से ही उनको दिया, अपने दफ्तर वालों को, उन्होंने मुझे वो वीज़ा वगैरह लगवा कर दिया और यहाँ लाहौर से वाघा बॉर्डर के ज़रिए मैं कादियान गया।
हम्म। हम्म।
तो कादियान जाने से वहाँ पे जो कादियानी, मेरी असल में बुनियादी जो थी वो कादियान का जो इनका आगे जलसा आ रहा था कादियानियों का सालाना जलसा, उसके जितने भी बुनियादी लवाज़मात थे, जो उनकी ड्यूटी थी या उनको जितना मैनेजमेंट था वो सारा मेरे ज़िम्मे था।
हम्म। सालाना जलसा, हम्म। सही।
तो एक तो मुझे वो जलसे का माहौल भी देखने को मिल गया और दूसरा कादियान के अंदर रहकर कादियानी को असल जो चेहरा था मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की असलियत जो वो कादियान के बारे में उसके नज़रियात थे वो भी देखने को मिल गए।
हम्म। हम्म। यानी कि कादियानियों के नज़दीक वो उसको बड़ा नाउज़ुबिल्लाह मुकद्दस शहर के तौर पे पेश करते हैं।
जी।
तो उस उसको आपको करीब से देखने का मौका मिला।
जी, मुझे वो सारी वो यूँ हुआ कि जब कादियान पहुँचे तो सबसे पहले मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का वो घर जिसमें मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी पैदा हुआ, फिर वो उसमें बैठता, फिर वो उसने जहाँ पे वो चिल्ला कशी की, फिर वो सारी चीज़ें।
हम्म। हम्म।
अब हुआ क्या कि वो वहाँ पे था क्या, अब जिस कमरे में मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी पर मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का बहुत आलीशान महल जो है वो भी उन्होंने बनाया हुआ है।
हम्म। हम्म।
शायद वो जब तसावीर में भी नाज़रीन को नाज़रीन को वो दिखा दिया जाएगा।
इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि कि आमिर भाई की वो तस, तस्वीरें जो हैं, जो पिक्चर्स हैं, जब वो कादियान में इतना अरसा उन्होंने गुजारा, वहाँ पे इतने अहम मकामात पे ड्यूटीज़ दी, तो वो पिक्चर्स भी हम आपके साथ इंशाल्लाह कोशिश करेंगे ज़रूर शेयर करें स्क्रीन पे।
तो उसके बाद वो जो मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का एक बहुत बड़ा जो अंग्रेज़ साम्राज्य ने मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को बहुत बड़ा महल तामीर करके दिया था, वो बहुत बड़ा महल है।
हम्म हम्म हम्म
और जैसे पुराने ज़मानों में बादशाहों के महलात होते थे इस तरह करके, तो उसमें मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी जिस कमरे में पैदा हुआ, उन्होंने उसको एक तबर्रुक की हैसियत से, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो वलादत के हम जब मुसलमान जाते हैं ना मक्का, तो जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो हमारी ये ख्वाहिश होती है कि हम वो जगह, चाहे वो असल में आज इस वक्त मौजूद है या नहीं मौजूद, लेकिन हम वो तारीख़ के आईने में, तारीख़ के तनाज़ुर में हम वो ढूंढने की कोशिश करते हैं।
हम्म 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 जी जी। हम्म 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 हम्म
तो कादियानी यही करते हैं वहाँ पे, जब वहाँ पे जाते हैं जिस कमरे में मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी पैदा हुआ तो वहाँ पे वो जाके बड़ी लंबी लंबी नवाफिल अदाएँ करते हैं, बहुत लंबे लंबे नवाफिल पढ़ते हैं, दुआएं करते हैं और कहते हैं कि हम अपने मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी क्योंकि हमारा नबी था और आज हम अपने नबी की जगह के ऊपर हम तौबा इस्तिग़फ़ार करेंगे, शायद अल्लाह हमारी बातें कबूल कर ले।
हम्म अच्छा। हम्म अच्छा।
ठीक है जी। फिर उसके बाद मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने एक बैत दुआ के नाम से कमरा बनाया हुआ है, कमरा बैत दुआ, उसका नाम ऊपर लिखा हुआ है बैत दुआ।
हम्म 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 हम्म
अब मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी उसमें बैठ कर जो उसको ये जो लाश की तरफ से इल्हामात होते थे, ठीक है, शैतानी इल्हाम, शैतानी ख्वाबें, और वो नंगी औरतें नहाती, उस कमरे वो आज कमरा मौजूद है, आज भी वो कमरा मौजूद है जो सीरतुल महदी में लिखा हुआ ना कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी जिस कमरे में बैठता था और किताबें लिखता, उसके पीछे एक नंगी औरत नहाना शुरू हो गई खुरे में।
हाँ हम्म जी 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 अच्छा अच्छा सही। जी जी वो वो तो उसको कहते हैं ना कि उसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं था। <laughs> वो कादियानी वैसे, वैसे मैं एक बात करूं, कादियानी कहते हैं ना कि उसका तो ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं था।
आ, नहीं वो अब ये का देखें, अब ये बात है कि कादियानी कहते हैं कि उसका उस औरत का ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं था।
हाँ जी।
अगर उसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं था तो उस उस जब पूछा गया कि सीरतुल महदी में पूरा वाक़या लिखा हुआ है, तो उसने कहा कि मिर्ज़े के मुतल्लिक पंजाबी में कहा ਇਹਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਵੇਖਦਾ है।
हम्म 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 हाँ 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 हम्म हम्म हाँ सही सही सही।
ठीक है, अगर उसका ज़हनी तवाज़ुन औरत का ख़राब था तो उसको इतना पता है कि ਇਹਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਵੇਖਦਾ है, जिसका दिमागी तवाज़ुन उसको पता ही नहीं है क्या हो रहा है। तो बहरहाल उसी के साथ उसी हुजरे में ऊपर सीढ़ियों में मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने एक छोटा सा कमरा बनाया हुआ है।
हम्म
अब कादियानियों को मैं वहाँ पे था तो मैंने कहा यार ये कमरा और इसकी इतनी अहमियत क्यों है?
हम्म
बैत दुआ है जी। अच्छा पूछा गया यार बैत दुआ है तो बाकी अल्लाह की मसाजिद जो बाकी बात गए वो दुआ करने की जगह नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
तो कहते हैं ये बात ये है कि ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी यहाँ पे बैठ के इबादत करता था और चूंकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत के बराबर है, नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, और ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी यहाँ पे बैठा और आप इस हुजरे की अहमियत गार हिरा की तरह है।
हम्म नौज़ बिल्लाह नौज़ बिल्लाह नाज़रीन, आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं कि आमिर साहब ऐसी शख्सियत नहीं है कि अगर कादियानी ये कहते हैं कि जनाब बस मौलवियों का तो काम है कि जनाब हम पे इल्ज़ाम लगाना और इतने सौ साल, एक सौ साल से ऊपर अरसा गुजर गया।
ठीक है।
आमिर साहब वो शख्सियत हैं, आमिर भाई वो शख्सियत हैं कि जो कि ना सिर्फ साबिक कादियानी हैं बल्कि ये मुरब्बी रह चुके हैं और अहम ओहदों पे फायज़ रह चुके हैं और tablegh कर चुके हैं। आपने हमारे पहले एक चैनल पे एक वीडियो इनका ज़रूर देखा और जिन नाज़रीन ने अभी तक नहीं देखा तो इनका पहला जो हम, हमारा वीडियो वो ज़रूर देखें। उसका जो लिंक है वो हम चैनल में डिस्क्रिप्शन पे भी आपको दे देते हैं। वो बड़ा अहम वीडियो है। ये सब बातें जो कर रहे हैं, सॉरी मैंने आपको रोका आमिर भाई, लेकिन यह बड़ा अहम था ये बताना नाजरीन को कि ये सारी बातें हम अपनी तरफ से नहीं कर रहे।
जी जी। जी जी बिल्कुल जी।
ये बताना ज़रूरी है नाजरीन को, हमारे जो व्यूअर्स हैं, कि हम सारी बातें अपने पास से नहीं कर रहे।
जी बिल्कुल, ये कादियानियों का बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा होता है।
प्रोपेगेंडा होता है ना कि ये अपनी तरफ से करें। तो सीरतुल मेहदी मिर्जा गुलाम कादियानी के बेटे की लिखी हुई किताब है जिसका हवाला दिया उन्होंने, वो हमने नहीं लिखी है, वो कादियानी जाकर अपने बुक स्टोर से खरीद सकते हैं।
जी जी। जी बिल्कुल। तो जब वो मैंने देखा कि यार ये इतने इस कदर कादियानी यहाँ पे इस कमरे को अहमियत क्यों दे रहे हैं, तो उस एक वहाँ पे उनके मुरब्बी थे, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा हज़रत ये क्या माजरा है?
हम्म।
उन्होंने कहा कि मुरब्बी साहब ये क्योंकि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी साहब जो हैं वो आप, हम उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत के ऊपर मानते हैं, तो इसलिए ये उनका यहाँ पे बैठकर इबादत करना दरअसल गारे हिरा का ज़िल है।
ओहो।
ठीक है। अब मैं क्योंकि वहाँ पे एक इस्लाम की जस्तजू में गया हुआ था, इस्लाम को देखूँ यार ये जो कादियानियत के ऊपर मुसलमानों की तरफ से इस इतराज़ात लगाए जाते हैं, मुसलमानों की तरफ से ये कहा जाता है कि मिर्ज़ा कादियानी ऐसे हैं, मिर्ज़ा मिर्ज़ा साहब ऐसे थे ऐसे थे, वो सारी चीज़ें जब मैंने वहाँ पे देखी ना तो वो मेरे एक अंदर से एक अजीब सी कैफियत उठना शुरू हो गई कि यार ये जिस तरफ हमें ले जाया जा रहा है यार ये इस्लाम तो नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
इस्लाम तो कहता है कि गार हिरा की हैसियत क्या है, ठीक है, वही ना, इस्लाम ने तो दुनिया में, दुनिया के ऊपर इस्लाम ने मक्का को जो अहमियत दी, मदीना को अहमियत दी, गार हिरा को अहमियत दी।
हम्म। वैसा तो हो ही नहीं सकता कोई। हम्म। हम्म।
तो अब दो पॉइंट मैंने नोट कर लिए, एक तो मिर्ज़े की पैदाइश का जहाँ पैदा हुआ, दूसरा गार हिरा मेरे सामने आ गया कि यहाँ गार हिरा भी मौजूद है।
हम्म। हम्म।
अब जलसे के दिन करीब आ गए, कादियान का जलसा छब्बीस दिसंबर को स्टार्ट हो गया, लोग वहाँ पे आना शुरू हो गए।
हम्म।
अब जब लोग कादियान के जलसे के ऊपर आना शुरू हुए तो अब मैंने, अब वो मेरे ज़हन में जो मैंने पढ़ा हुआ था ऐना कमालात इस्लाम में, मिर्ज़ा साहब ने कहा है कि हज जो है वो असल जो हज के मफ़हूम है, जो असल हज के हज करने के बाद जो उसके मकसूद व मतलूब हुआ करते हैं, वो मक्का में लोग नफली हज करने को जाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अब मक्का का हज जो है वो ज़िल्ली तौर पे मनसूख हो चुका है।
हम्म।
अब असल हज जो है वो कादियान के, वो हज कादियान का जलसा जो है, जलसा सालाना, इसके ऊपर आएंगे तो आपको हज के मकसद और मतलूब मिलेंगे, मकसूद और मतलूब आपको यहाँ आकर मिलेंगे।
ये सालाना जलसा। ओहो।
अब मकसूद हज के मकसूद और मतलूब क्या है जो quran ने हमें सिखाए हैं।
हम्म। जी जी।
रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मिशकात शरीफ की किताब अबुल ईमान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो बंदा ईमान की हालत में हज करता है, हज करता है और हज के तमाम मनासिक को खुशू व खुज़ू के साथ अदा करता है।
हम्म। हम्म हम्म।
या वसल्लम के मफ़हूम है हदीस का, तो उसके पहले गुनाह माफ़ फरमा दिए जाते हैं।
जी हदीस। हम्म बेशक।
अब मालूम हुआ कि मुसलमान को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज का जो मकसूद व मतलूब बनाया, ईमान की हालत में गुनाहों की माफ़ी।
गुनाहों की माफ़ी।
अब इसका नतीजा ये हुआ।
हम्म।
अब मिर्ज़ा क्या कहता है? कहता है कि नफली हज वहाँ करेंगे और हज का जो असल मफ़हूम है वो आपको कादियान मिलेगा,
नाउज़ बिल्ला यानी कि सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे।
सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे।
नाउज़ बिल्ला। हम्म।
अब ये सारी चीज़ें मैं उस वक़्त जब मैं एज मुरब्बी के तौर पे था वो सारी इतनी मेरे ज़हन में नहीं थी।
हम्म।
अच्छा, अब जो जलसा सालाना स्टार्ट हुआ तो जलसे सालाना कादियान का जो जलसा था उसका आ, सब लोग वहाँ पे मुख्तलिफ ममालिक से आना जमा हो गए कादियान में।
हम्म।
दस हज़ार के करीब पाकिस्तान से भी गए हुए थे कादियान।
हम्म। जी जी।
तो वहाँ पे इन्होंने ना वो मनासिक अदा करना शुरू कर दिए।
अच्छा।
अब क्योंकि मेरी ड्यूटी थी जो भी कादियान के जलसा में लोग आ रहे थे उनको welcome करना और उनको welcome करके फिर उनको उनकी रिहाइश गाहों तक पहुंचाना, ये मेरी ज़िम्मेदारी थी।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो मेरे साथ और भी मेरे मुआविन थे।
हम्म।
तो उनको जब रिसीव किया तो उन्होंने जब जब वहाँ उनको उतारा गया तो उन्होंने सबसे पहले कादियान जब बस से उतरे, बिलखसूस मेरी पाकिस्तान के ऊपर ड्यूटी थी जो पाकिस्तान से काफ़िले जा रहे थे, तो जब उनको उतारा तो उन्होंने जैसे ए, हज करने के लिए जाते हैं ना मक्का और मदीना के लिए, तो हम मुसलमान एहराम बांधते हैं या वो एहराम की हालत में होते हैं, तो वो वो कादियान वहाँ पे तो नफल अदा करते हैं सबसे उतरने से पहले, वो उनकी नीयत हज है जिसको जैसे हम नियत करते हैं, ये ज़ाहिरी तौर पे एहराम बांधते हैं, वो वहाँ पे उतरने के बाद नारा तकबीर लगाते हैं और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की जय का नारा लगाते हैं, ठीक है।
हम्म। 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 जी जी जी। हम्म हम्म हम्म। अच्छा। ओहो। हम्म। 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 हम्म।
और उसके बाद फिर वो दो नवाफिल पढ़ के वहाँ पे हज का मनासिक अदा करने का नियत करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
अच्छा, वो जब अब मैं वो, वो तीसरी चीज़ मेरे सामने आ गई कि यार ये वाकई, अब मैं ये चीज़ समझ रहा था कि अब उलमा की तरफ से मिर्ज़ा साहब की तरफ से ऊपर ये एतराज़ात हैं, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी क्रिश्चियन साहब के ऊपर जो एतराज़ात हैं कि मुसलमान कहते हैं कि मिर्ज़ा साहब ने उसको हज और उम्रे का मकाम दे रखा है ये।
हम्म। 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 हम्म।
अब वो सारी चीज़ें मैं तजर्बे के देख रहा था
हम्म। तजर्बे। हम्म। नहीं नहीं, आप आपके सामने यानी कि वो सारी चीजें आंखों को आंखों के सामने आ गई।
जी।
हम्म।
अच्छा, अब यहाँ से उनका हज शुरू हो गया, कादियान का हज शुरू हो गया।
हम्म। हम्म।
वहाँ पहुँचे, फिर अगले दिन उन्होंने मिर्ज़े ने जो अपनी ज़िंदगी में एक मस्जिद बनाई छोटी सी बैत मुबारक, वो बैत मुबारक जो मस्जिद मुबारक उसे कहते हैं, बैत मुबारक, और ये कमरा बैत दुआ, फिर उसके साथ एक हुजरा है छोटा सा जिसमें मिर्ज़े को कशफ हुआ था, जिसमें सुर्खी के छींटों का निशान।
हम्म। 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 हम्म।
मिर्ज़े ने कहा जी ये सुर्खी के छींटों का निशान है, मैं अल्लाह के सामने आप अल्लाह के पास अपनी किताब ले गया, ठीक है, बराए नेम दिया।
हम्म। हम्म।
तो अल्लाह ने कहा जो ये बिल्कुल बिल्कुल ठीक तूने लिखी है, और अल्लाह ने वो ऐसे छिड़का और वो मेरे कपड़ों के ऊपर, ये एक लंबा सिलसिला है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अब्दुल्ला सनौरी मिर्ज़ा गुलाम कादियानी का एक मन गढ़ा साहब भी था, उसने इस चीज़ को देखा।
हम्म। हम्म।
तो बहरहाल वो भी ये एक उस की आपको बता रहा हूँ जहाँ वो पहला वहाँ के हम मनासिक हज को शुरू करते हैं बैत मुबारक से।
हम्म।
अब बैत मुबारक जो मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के घर के करीब ही है।
हम्म।
अब वो फिर वो गार हिरा में जाते हैं जहाँ मिर्ज़े ने बैठ के दुआएं की हैं।
हम्म।
फिर वहाँ से उठते हैं तो मिर्ज़े के वो सुर्खी के छींटों वाला जो निशान है उस कमरे में बैठ के नवाफिल पढ़ते हैं। और ये नहीं, वहाँ पे बैठ के लंबी कतारें लगी होती हैं इंतज़ार में, बारी तीन तीन चार चार पाँच पाँच बंदों को अंदर भेजा जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो वहाँ पे नफल पढ़ते हैं, फिर वहाँ उसको निकाला जाता है, फिर दूसरों को भेजा जाता है। इस तरह करके सिस्टम चलता है, ऐसे ये सीन चलता है।
हम्म।
अच्छा, फिर उसके बाद वो वहाँ पे नवाफिल अदा करने के बाद फिर जाते हैं मीनारतुल मसीह के पास।
सही।
अब मीनारतुल मसीह जो मिर्ज़ा ने सारी ज़िंदगी इश्तिहार दे दे कर लोगों से चंदा इकट्ठा किया और फिर उसके बाद उसके बेटे के मतलब के ज़माने में कंप्लीट हुआ, बशीरुद्दीन के ज़माने में।
जी हाँ। जी ज़माने में कंप्लीट वो हाँ जी कंप्लीट हुआ जी जी जी।
तो अब ये वहाँ पे जाकर उसका तवाफ़ करते हैं।
अस्तगफिरुल्लाह।
अब उसके करीब ही मिर्ज़ा के बाप की कब्र है, गुलाम मुर्तज़ा की, मीनारतुल मसीह के बिल्कुल करीब है दाएं तरफ।
हम्म। हम्म गुलाम मुर्तज़ा।
तो अब वो मीनारतुल मसीह जो है वो बैत अक्सा में है।
हम्म।
वहाँ से सीढ़ियाँ उतरते हैं, मिर्ज़ा के घर के ऊपर से गुजरते हुए फिर जाते हैं मीनारतुल मसीह के पास। अब मीनारतुल मसीह का ये तवाफ़ करते हैं, उसके गिर्द घूमते हैं ऐसे ना, यहाँ पे घूमते हैं ऐसे हाथ उठा के ना, तो सारा उसके गिर्द घूमते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अब मालूम क्या यार ये आप मीनारतुल मसीह के पास खड़े होकर दुआ क्यों करते हैं?
तवाफ़ तो बैतुल्लाह के अलावा तो जायज़ ही नहीं है। हर
अब ज़ाहिर सी बात है, ये तो अब देखें ये
यानी इनको खुद अकल में इनकी आनी चाहिए कादियानियों के, ये बात अकल में इतनी मोटी सी तो आनी चाहिए कि ये तो तवाफ़ तो बैतुल्लाह के अलावा तो तवाफ़ हो ही नहीं सकता।
हो ही नहीं सकता। अब ये वहाँ पे इन्होंने वो मीनारतुल मसीह का तवाफ़ उसके गिर्द घूमते हैं। जब पूछा यार मीनारतुल मसीह के गिर्द क्यों घूमते हो भाई, आखिर घूमने की वजह, क्योंकि मैं एक रिसर्चर के तौर पर था।
हम्म। ज़ाहिर बात है। हम्म।
अब जो चीज़ मैं देखता मैं उसके ऊपर सवाल करता, क्योंकि मेरे दिल में पाकिस्तान से ये शम्मा जल चुकी थी कि कादियानत हकीकी इस्लाम नहीं है, हमें किसी और तरफ ले जाया जा रहा है।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म।
मैंने फिर वो कादियान वो जाकर जब वो तवाफ़ उनको करते देखा, मैंने पूछा यार ये क्यों आप ऐसा करते हैं?
हम्म।
कहते जी तवाफ़ हम इसलिए ऐसा इसको करते हैं क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक मीनारतुल मसीह के ऊपर मीनारा, एक मीनार के ऊपर दमिश्क की मशरिकी जाने के एक मीनार होना था जिसके ऊपर ईसा अलैहिस्सलाम नज़ूल करना था, और मिर्ज़ा ने ज़ाहिरी तौर पे इसको जनाब बनाया है, तो ये एक मुक़द्दस हैसियत है और इसलिए हम इसका तवाफ़ करते हैं।
जी। नज़ूल होना था, हाँ जी। हम्म।
अच्छा
वैसे मुनीर भाई, मीनारतुल मसीह के ऊपर हम एक पूरा वीडियो करेंगे ताकि जिन नाजरीन को मीनारतुल मसीह से मुतल्लिक नहीं पता तो ताकि हम उनको भी बता दें कि ये मिर्ज़ा कादियानी ने, जैसा कि अहादीस में आया है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब का जब नज़ूल होगा तो वो वो दमिश्क की जामिया मस्जिद में उसका मीनार होगा और वहाँ पर नज़ूल करेंगे।
जी जी
तो कादियानियों ने क्या किया कि उस वो मीनारतुल मसीह तो दमिश्क में शाम में होना था, लेकिन मिर्ज़ा कादियानी ने जैसा कि मुनीर भाई ने बताया सारी ज़िंदगी पैसे जोड़े और ताकि मैं यहाँ पे मैं भी एक जाली मीनार खड़ा कर दूँ।
कादियान में, तो वो उसकी पैसे और चंदे ले लेके खाता रहा और उसकी ज़िंदगी में पूरा भी नहीं हुआ, और उसके बेटे की ज़िंदगी में फिर आखिरकार उन्होंने खुद अपने हाथ से बना के उसको जनाब मनारतुल मसीह बना दिया। इसकी डिटेल में हम इंशाल्लाह वीडियो एक कंप्लीट करेंगे जी इसके जी।
जी ज़रूर इंशाल्लाह, ज़रूर इंशाल्लाह। तो हज़रत उसके बाद ना मीनारतुल मसीह के गिर्द मुझे चक्कर लगाने के मालूम हो गया कि यार ये चक्कर क्यों लगाते हैं।
हम्म।
अच्छा, उसके बाद फिर ये वहाँ से चक्कर लगाने के बाद फिर जाते हैं मिर्ज़ा की कब्र पे।
अच्छा।
इनके पहला मनासिक वहाँ से शुरू हुआ, जहाँ से उतरे फिर
सही। ये अगर मैं भूली ना तो चौथा फोर्थ नंबर आ गया, ये फोर्थ नंबर आ गया।
जी फोर नंबर आ गए हैं। फिर जाते हैं मिर्ज़ा की कब्र पे।
हम्म।
मिर्ज़ा की कब्र, क्योंकि मिर्ज़े ने वो जो बहिश्ती मकबरा बनाया और वो सारा सिलसिला, फिर उसके बाद उसका एक छोटा सा बाग उसने बनाया जिसमें वो उसने अपनी अज़वाज को भी ठहराया, नुसरत जहाँ लोगों को।
हम्म। हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। जी जी।
तो वहाँ पे जाके मिर्ज़ा की कब्र के ऊपर ये बड़ी तज़र्रुअ के साथ आजिज़ी करते हैं, फिर मिर्ज़ा की कब्र को सजदा भी करते हैं।
अस्तगफिरुल्लाह।
बहुत से कादियानी ऐसे हैं, बहुत से कादियानी ऐसे हैं जो कि मिर्ज़ा की कब्र यानी कि कब्र के करीब तो नहीं जाने देते, जंगला लगाया हुआ आगे से, चार दीवारी, चार दीवारी नहीं वैसे एक जंगला लगा हुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
अब बहुत से कादियानी जो है वो जैसे सजदा करते हैं, सजदा करते हैं। जब पूछा गया सजदा क्यों करते हैं, अल्लाह के नबी की कब्र है। अल्लाह के नबी आप वसल्लम तो फरमाते हैं कि तुम मेरी कब्र, मेरी जो मरकद है, मेरी आरामगाह है, आप उसको ऐसा, ऐसा ना करो।
हम्म। हम्म बेशक हदीस में आया, बिल्कुल आया, हदीस है।
हदीस है, ये हदीस का मफहूम है।
जी जी हदीस का मफहूम।
तो मिर्ज़ा कहता है जी, मिर्ज़े के मानने वाले वहाँ पे जी उसको इतना कर रहे हैं जी, ठीक है। अच्छा, फिर वहाँ से होने के बाद फिर ये जाते हैं जलसा गाह।
हम्म।
ये एक दिन का अमल हो गया इनका।
हम्म।
ये इनने उन्होंने सुबह से लेके, सुबह फजर की नमाज के बाद से लेके इन्होंने ये दस बजे तक ये सारे अमल करने होते हैं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
दस बजे के बाद फिर उन्होंने जाना होता है जलसा गाह।
हम्म।
ये बहुत बड़ा एक जो उन्होंने ख़रीदी हुई काफ़ी बड़ी जगह है, वहाँ पे जिसके टेंट वगैरह कैंप लगा के जलसे का तमाम किया होता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वहाँ पे जलसा गुजारते हैं। फिर ज़ोहर असर की नमाज जमा करके पढ़ते हैं वहाँ पे।
हम्म। हम्म
फिर ज़ोहर असर की नमाज जमा करने के बाद फिर ये मगरिब को वो असर से थोड़ा सा पहले आ, वो नशिस्त बर्खास्त होती है, जो उनके तकारीर वगैरह होती हैं।
हम्म। हम्म हम्म
फिर उसके बाद फिर जाते हैं मिर्ज़ा की कब्र पे,
हम्म।
फिर मिर्ज़ा की कब्र पे जाते हैं। फिर मिर्ज़ा की कब्र से होते हुए फिर ये लोग बैत दुआ में जाते हैं।
हम्म।
बैत दुआ में फिर मगरिब इशा की नमाज़ें पढ़ने के बाद फिर ये अपने वापस चले जाते हैं। फिर अगले दिन ये ये दस बजे से पहले मराहिल करते करते फिर ये चले जाते हैं मिर्ज़े के घर से लेके जो रेलवे स्टेशन है कादियान का, क्योंकि मिर्ज़ा वहाँ अपने घर से लेके रेलवे स्टेशन तक वो वॉक करता था।
जी जी जी। हम्म।
ये कादियानी की जितनी भी मिर्ज़ा की सीरत की किताबें हैं, सीरतुल महदी है, हयात तैयबा है, ठीक है जी, वो सारी किताबों में अंदर ये बात मौजूद है कि मिर्ज़ा अपनी घर से लेके रेलवे स्टेशन तक अपने मनगढ़ंत साबियों को लेके, अपने हवारियों को लेके वहाँ पे सैर करने को जाता।
हम्म हम्म हम्म। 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 हम्म।
और सीरतुल महदी में ये भी लिखा है कि मिर्ज़ा साहब अपनी नुसरत जहाँ शमक शलो को भी घुमाते थे वहाँ पे ना।
हम्म हम्म हम्म
जब वो बगैर पर्दे के घूम रही थी तो किसी ने पूछा मिर्ज़ा साहब आप अल्लाह के नबी हैं, आप पर्दा करवाएं।
हम्म।
उसने कहा मैं इस पर्दे को मानता ही नहीं हूँ, मैं इस्लामी पर्दे को मानता ही नहीं हूँ।
हम्म। हाँ बिल्कुल ऐसे। हाँ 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 ऐसे ही है, ऐसे ही।
तो बहरहाल उन्होंने ना ये मिर्ज़े ने, अब ये उनका नाज़रीन कराम यहाँ पे गौर कीजिए कि कादियान में मिर्ज़े के घर से लेकर रेलवे स्टेशन तक के जाने का जो अमल है इसको सही कहते हैं, यानी कि सफ़ा मरवा की हैसियत देते हैं।
हम्म। नाउज़ बिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह।
ठीक है, अब मतलब कि ये कहते हैं, अब हर एक बच्चा, बूढ़ा, औरत, जवान जिस ज़रिए वहाँ पे जाए एक बार उसने कादियान से, कादियान के गांव से लेकर रेलवे स्टेशन तक लाजमी जाना है।
हम्म।
क्यों जाना है जी?
हम्म।
वजह क्या तुम्हें जाने की? भाई जाने की हमें वजह यह है कि हमारे मनासिक की हज में ये चीज़ है, हम हज का असल मकसूद और मतलूब पीछे ज़हन में है।
हम्म। जी जी बिल्कुल, मिर्ज़ा कादियानी की जो तालीमात तालीमात हैं उनके लिए।
मिर्ज़े कादियानी की जो तालीमात हैं उनको इन्होंने पूरा करना। और फिर मिर्ज़े ने खुद ही लिखा ना कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैंने quran में तीन शहरों के नाम देखे हैं, मक्का, मदीना और कादियान।
हाँ जी जी जी। वो कश्फ कश्फ में कहा ना, तो उसने कश्फ में कहा, तो उसी ने अपने ही किताब में के अंदर लिखा है कि कश्फ कश्फ जो है वो ऐसा ही होता है, बेदारी की एक सूरत है।
हाँ जी, हाँ जी,
और कादियानी ये कहते हैं ना कि जी असल में इसका वो जवाब ये देते हैं ना कि कि वो तो कश्फ है, तो कश्फ तो इख्तियार में नहीं, लेकिन मिर्ज़ा कादियानी ने मलफूज़ात के अंदर लिखा है कि जो जो कश्फ है वो भी बेदारी की ही सूरत है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। अच्छा, अब वो सही करने के बाद फिर आते हैं जलसा गाह में।
हम्म।
जलसा गाह दो दिन हो गए, जलसा गाह अब कंप्लीट होने की तरफ जा रहे हैं। फिर तीसरे दिन मिर्ज़ा का जो मिर्ज़े ने वो हिंदू एक मेरे ख्याल में सौदागर मुलावा माल था, जिससे मिर्ज़ा गुलाम, मेरे ज़हन में सही नाज़रीन उसका नाम यही था मेरे ख्याल में कि मिर्ज़े ने जैसे उसकी अपनी अंगूठी के ऊपर अल्लाह सल्लल्लाहु बेकाफ़िन आब्दा लिखवाया था।
हम्म हम्म।
ठीक है, अब ये नाज़रीन कादियानी जो है, अब तीसरे दिन का अमल ये है कि जो मिर्ज़े के दूसरे कादियान के गिर्द मकामात थे जहाँ मिर्ज़ा बैठ के कोई ना कोई चवले मारता था, ठीक है ना, अब ये कादियानी वहाँ पे जाके बैठना अपने लिए सादत समझते हैं।
हम्म। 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 अच्छा।
ठीक है, अब मिर्ज़े के जो घर के करीब बागात है, ये जिस छप्पड़ में मिर्ज़ा नहाता था, अब अब ये उस छप्पड़ में वो छप्पड़ तो ख़त्म हो गया।
हम्म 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 जी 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 बचपन जी जी।
अब वो छप्पड़ के ऊपर उस वक्त प्रताप सिंह बादल था, वज़ीर आला पंजाब को वहाँ का सिख प्रताप सिंह बादल, तो उसने काफ़ी इनको ग्रांट दी उस साल, जलसे पे भी आए।
हम्म हम्म। जी प्रधान। जी बिल्कुल ऐसे, बल्कि वो उसने बल्कि वो जलसे में भी आता रहा है और उसने पाकिस्तान मुखालिफ तकरीरें भी की हैं अपनी असेंबली के अंदर, पंजाब से उधर की इंडियन असेंबली जो है।
जी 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 हाँ जी। तो वो प्रताप सिंह बादल जो है उसने वहाँ पे ग्रांट दिया। वो छप्पड़ जो है ना, उन्होंने छप्पड़ को नीचे वो छप्पड़ है, ऊपर उन्होंने वो शीशा वगैरह लगा के उसको उन्होंने कवर कर दिया।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
अब ये बेचारे वहाँ पे जाके उसको वहाँ पे बैठ के दुआएं करते हैं।
अच्छा, यानी छप्पड़ में नहा तो सकते नहीं है।
अब हाँ, नहा तो सकते नहीं है, अब वहाँ पे बैठ के दुआएं करेंगे।
<laughs> हाँ हाँ।
अच्छा, दुआएं करने का अमल जब ख़त्म होता है फिर वो जो मिर्ज़े के, अब वो देखें, अब वो है हिंदू की दुकान, अब भी वो हिंदू की दुकान है, अब भी वो हिंदू की दुकान है जिससे मिर्ज़े ने वो अंगूठी के ऊपर अल्लाह बेकाफ़िन अब्दो लिखवाया और ये वहाँ से अंगूठियाँ खरीदते हैं तबर्रा के तौर पे, तबर्रा के तौर पे।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, तबर्रुक के तौर पे। वो
अच्छा, अब इसके बाद मैंने कहा यार आप ये क्यों ख़रीदते हैं, अब ये क्यों खरीदते हैं?
हम्म हम्म
भाई ये हिंदू की दुकान है, हिंदू को तो ना पाक है, वो quran को तो हाथ ही नहीं ला सकते जब तक वो पाक ना हो, क्योंकि अल्लाह बेकाफ़िन अब्दो quran की आयात है, कुरानी आयात हैं।
हम्म। quran की आयत। हम्म हम्म
तो कुरानी आयात तो quran तो कहता है कि ला यमस्सहु इल्लल मुतहहरून, कि quran के मुतल्लिक तो है कि जब तक वो पाक ना हो जिसको हाथ नहीं लगा सकते, वो जनाब वो ऊपर उसके लिख रहा है और आप उससे ले रहे हैं।
हम्म हम्म। वो तो हाथ ना लगाए। हम्म हम्म।
तो कहते जी ये हमारा मिर्ज़ा साहब ने क्योंकि इसको बिठाया था यहाँ पे और मिर्ज़ा ने यहाँ से लिखवाई थी, और वो सुन्नत को हम आजमाते हैं, हम वो ख़ातम की अंगूठी जो आप सल्लम के हाथ में ख़ातम की अंगूठी, अब आज भी वो अंगूठी जो मिर्ज़ा ने लिखवाई थी अब मिर्ज़ा मसरूर के हाथ में सब्ज़ रंग की है।
वो वही वाली है जो मिर्ज़ा कादियानी से चली आ रही है।
हाँ जी, ये मिर्ज़ा कादियानी से चली हुई अंगूठी।
ये मैं रिपीट रिपीट कर दें ज़रा एक बात, नाजरीन को शायद ये समझ ना आई हो कि मैं, मैं रिपीट कर दूं अगर आपकी इजाज़त हो कि मिर्ज़ा मसरूर जो इनका अब सरबराह है कादियानी जमात का, जो गद्दी नशीन है, उसके हाथ में अगर आप देखेंगे तो एक अंगूठी होती है, दो अंगूठियाँ।
जी जी, आप आप दो अंगूठी होती हैं
तो एक अंगूठी जो है, एक अंगूठी जो है वो मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के दौर से ही चली आ रही है, सब्ज़ रंग की जो, हम्म, और वो उसी हिंदू की बनी हुई है।
सब्ज़ रंग की जी, और वो सब्ज़ जी वो उसी हिंदू की बनी हुई है सब्ज़ रंग की अंगूठी।
हम्म
अच्छा, फिर वो वहाँ से अंगूठी लेते हैं। फिर उसके बाद मिर्ज़े गुलाम कादियानी के घर में कुआं है, अगले ज़माने में कुएँ होते थे ना, तो मिर्ज़े के घर में वो कुआं है।
हम्म जी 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 जी
अब ये वो कुआं है नाज़रीन इकराम जिससे मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को मिर्ज़ा के चचाजाद जो इमाम दीन और निज़ाम दीन थे वो पानी नहीं पीने देते थे कि तूने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के बारे में बकवास की।
जी जी
वो मुसलमान रहे हैं, ठीक, वो मुसलमान थे, और उन्होंने मिर्ज़े का इस कदर शदीद उसको पानी, एक डोल पानी का लेने देते थे, यार तुमने हमारे नबी को गालियाँ दी हैं।
हम्म हम्म मुसलमान। हम्म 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 हम्म।
तो अब कादियानी उस कुएं के अंदर से पानी निकाल के पीना अपने लिए आब ज़मज़म तसव्वुर करते हैं।
ओ हो हो, नाउज़ बिल्लाह।
अब ये आब ज़मज़म की हैसियत quran में क्या है जी? हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का वाक़या कि इस्माईल अलैहिस्सलाम वो अज़ीम, अब इस्लाम के अंदर बल्कि इंसानियत के अंदर सबसे बड़ी कुर्बानी जो दी गई है बाप बेटे की, बेटे की कुर्बानी वो इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी दी गई।
ओ हो हो हो। हम्म बाबे
अब कादियानी क्या है, अब इस्माईल अलैहिस्सलाम के पाँव के खाक से निकलने, पाँव की रगड़ से निकलने वाले चश्मे को कहते हैं आब ज़मज़म।
रगड़ने से।
और कादियानी वो कादियान में कुआं जिससे सारी ज़िंदगी मिर्ज़े को उन्होंने पानी नहीं पीने दिया, ये कहते हैं जी हम वहाँ से आब ज़मज़म पी रहे हैं।
हम्म नाउज़।
अब ये कादियानी जब का जलसा ख़त्म होने के बाद ये अब वहाँ से तबर्रुकात लेते हैं।
हम्म
अब जैसे हमारी कोशिश होती है जब हम मक्का मदीना में जाते तो हमारी कोशिश होती है कि हम वहाँ से कुछ चीज़ें ऐसी लेकर आएँ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्बीह लेके आना, जाए नमाज लेके आना, आब ज़मज़म लेके आना।
यानी उस शहर से मुनासबत की वजह से और अकीदत की वजह से, ताल्लुक की वजह से।
जी, क्योंकि ताल्लुक ताल्लुक अकीदा है ना जी।
जी बिल्कुल।
तो कादियानी जब वहाँ से आते हैं तो सबसे पहले ये खुश्क टुकड़े लेके आते हैं जलसे के, रोटी के।
अच्छा, वो किस रोटी के? ओ हो हो, अच्छा।
अब ये इनकी अकल है।
हाँ हाँ
अब मिर्ज़े को इल्हाम हुआ था ना जी, मिर्ज़े को दारो जो इन्होंने वहाँ पे मेहमान खाना खाना बनाया हुआ जिसको दारुल ज़ियाफ़त कहते हैं, जनाब नगर में बहुत बड़ा है, मेरे घर के करीब है।
हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
तो कहते हैं जी देखें जी, मिर्ज़ा साहब को इल्हाम हुआ था कि मिर्ज़ा को इल्हाम हुआ कि ये नान तेरे और तेरे साथ के दरवेशों के लिए हैं, ठीक है।
हाँ हाँ, ठीक हो गया, हाँ जी।
अब वो नान तेरे और तेरे साथ के जो दरवेश हैं ना, अब ये बेचारे दरवेश बनने के लिए वहाँ से खुश्क टुकड़े और इतनी लड़ाई करते हैं ना, जब ये टुकड़े लेते हैं ना, वो उन्होंने ऐसे टुकड़े ए, मतलब जो रोट अब वो रख देते हैं एक जगह पे, मुख्तलिफ जगहों पे ना उन्होंने वो लगाए होते हैं।
दर जी जी जी। हम्म। वो फेंकते होंगे ना बांटने के लिए। हाँ, अच्छा अच्छा। अच्छा।
तो ये बेचारे वहाँ से लड़ाई लड़ुई करके जनाब जितना धक्कम पेल करने के बाद वहाँ से उठाते हैं और अब बोरों में डालते हैं, किसी ने यहाँ पे देता है, कोई बगल में छुपाता है, कोई कहीं, मतलब कि किसी तरीके कोई एक आध टुकड़ा हाथ में आ जाए।
हम्म।
फिर ये एक तो वो टुकड़े के तबरुक लेके आते हैं, रोटी के टुकड़े बतौर तबरुक के लेके आते हैं।
अच्छा। हम्म।
अच्छा, अब दूसरा वो मिर्ज़े के घर का कुआँ जो है उससे वो आब ज़मज़म लेके आते हैं, आब ज़मज़म के तौर पे उसको लेकर बाकायदा कैनों में आते हैं,
हाँ। जो पानी कभी मिर्जा कादियानी को नसीब नहीं हुआ।
नसीब ही नहीं हुआ।
<laughs> हाँ,
और तीसरा तीसरा ये बेचारे करते हैं कि वो जो हिंदू मलावा माल था, अंगूठी, उससे अंगूठी लेते हैं उसकी दुकान से।
अंगूठी, ओए होए होए। हम्म
अब उसके बाद फिर जो वहाँ से वापसी का इनका यही, फिर वो सारे आखिरी बार तवाफ़ भी करना और वो वहाँ पे मिर्ज़ा की कब्र के ऊपर सजदा भी करना, और फिर वो बाकी जितने भी बैत दुआ ग़ार हिरा में भी बात कर जाके इबादत करनी, और उसके बाद फिर ये सारा सिलसिला ख़त्म हुआ।
हम्म हम्म हम्म
अब ये सिलसिला जब वाइंड अप हुआ, ख़त्म अपने ख़्ताम को पहुँचा, तो वो चीज़ जो मेरे दिल में एक शमा जली हुई थी वो एक शोले की शक्ल इख्तियार कर गई।
हम्म हम्म
मैंने वहीं से तहिया कर लिया, मैंने कहा जब यहाँ से जाऊँगा तो जाते ही कादियान को, कादियानी मज़हब को, कादियानी कल्ट को जो है ना वो मैं रिज़ाइन करूँगा जाते ही।
हम्म हम्म हम्म
और मैंने वहाँ से फिर एक दिल बदज़न हो गया, बिल्कुल नफ़रत सी होनी शुरू हो गई। और मैं नाज़रीन, मैं कोई मुखालफत की ये बात नहीं कर रहा, मैं कोई अब ये नहीं कि मैंने कादियानी को मतलब को छोड़ दिया, कादियानी मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के ऊपर लानत भेज दी है, तो मैं कोई तास्सुबाना बातें कर रहा हूँ।
हम्म सही सही। हम्म हम्म सही सही।
अब ये वल्लाह मैं कह सकता हूँ कि आज भी कोई भी कादियानी जाए तो वहाँ पे मिर्ज़ा कादियानी की कब्र से जहाँ वो जहाँ उसकी कब्र के पास आप खड़े नहीं हो सकते, इतनी बदबू आती है।
इतनी बदबू आती है। हम्म
अब इतनी बदबू आती है और फिर जहाँ जितनी भी मिर्ज़े की वो सारी घर की चीज़ें हैं, वो सारे उसके जो उनके मुक़द्दस मकामात हैं कादियानी के नज़दीक, उनमें से इतनी बदबू आती है कि इंसान वहाँ पे खड़ा होना इंसान के लिए दुश्वार हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म
तअफ़्फ़ुन ज़्यादा चीज़ें हैं।
लेकिन फिर भी कादियानी उसमें इतने महव हैं, इतने खोए हुए हैं कि उनको हर वो चीज़ जो मुसलमान इस्लाम की उनके सामने रखी जाती है, उनको इस्लाम का असल चेहरा दिखाया जाता है, उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की वो पाकीज़ा ज़िंदगी दिखाई जाती है, वो उनकी नज़र में बिल्कुल हैसियत नहीं रखती।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
वो कहते हैं मिर्ज़ा गुलाम कादियानी तो बिल्कुल जनाब।
हम्म।
तो मैं कादियानियों को ये आखिर पे पैगाम भी देना, मैं फिर वो जब वापस आया तो आकर मैंने वो कादियानी जमात को, कादियानी कल्ट को छोड़ दिया अल्हम्दुलिल्लाह।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद मैं अब आखिर पे एक नाज़रीन को पैगाम, अपने नाज़रीन को भी पैगाम देना चाहता हूँ और कादियानी को पैगाम देना चाहता हूँ।
जी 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 ज़रूर ज़रूर जी ज़रूर। बिल्कुल बिल्कुल।
नाज़रीन कराम, आप मुसलमानों के लिए तो मेरा यह पैगाम है कि आप अल्लाह के वो खुश नसीब इंसान हैं कि अल्लाह ने आपको पैदाइशी तौर पे एक ऐसे घराने में पैदा किया जो कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान रखने वाला घराना था।
हम्म।
और कादियानी जो मेरे नाज़रीन हैं, मैं उनको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि कादियानियों, ज़रा खुदा ज़रा गौर करो, ज़रा फ़िक्र करो, अपनी आखिरत की फ़िक्र करो। ये दुनिया जिसके पीछे आप भाग रहे हैं, ये दुनिया जिसको आपने कामयाबी का मयार समझ रखा है कादियानियों का, कि इसके बारे में तो अल्लाह फरमाते हैं माल हयात तो दुनिया इल्ला मताउल गरूर, ये ज़िंदगी धोखे का घर है, इसके अलावा और कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक। अच्छा आमिर भाई, अगर हम ये जितनी हमने बातें की हैं और जितनी आपने ये सारी चीज़ें बताई हैं, हम एक दफ़ा फिर दोबारा रिपीट कर दें कि कादियानी जमात जो है वो यही ब्लेम करती है कि सब कुछ अपनी तरफ से किया जाता है। भाई ये आमिर मुनीर साहब हैं, ये जामिया अहमदिया से पढ़े हुए हैं और ना सिर्फ साबिक कादियानी हैं, मैं रिपीट कर रहा हूँ, ना सिर्फ साबिक कादियानी हैं बल्कि ये साबिक मुरब्बी भी हैं और ख़ुद हम आपको कोशिश करेंगे कि पिक्चर्स इनकी कादियान की दिखा भी दें। कादियानी जमात जो है, जो वो अब हमें ये ब्लेम नहीं कर सकती कि हमने कोई अपनी तरफ से बंदा पकड़ के यहाँ बिठा दिया है और khatme nabuwat tv वाले जो हैं वो उन्होंने कोई ऐसा बंदा पैसे दे के बिठा दिया, वो हम पे इल्ज़ाम लगाते हैं, उनका काम इल्ज़ाम लगाना है, वो लगाते रहें कि हमने ये सामने बैठे हैं और अब भी ये चनाब नगर जिसको वो रब्वा कहते हैं वहाँ पे रिहाइश पजीर हैं।
जी।
कोई कादियानी अगर ये समझता हो कि हम झूठ बोल रहे हैं, कोई कादियानी अगर ये समझता हो कि जनाब ये सब प्रोपेगेंडा हम कर रहे हैं, सिर्फ इसके पीछे ये झूठ है, ये सच नहीं है, और वो सच की तलाश करना चाहता हो, लेकिन उसके लिए शर्त है कि वाकई वो आ, वो मुतलाशी हो हक का, वो हमसे राब्ता कर सकता है।
जी बिल्कुल।
व्हाट्सएप नंबर हमारा स्क्रीन पर मौजूद है, लेकिन मनाजरों के लिए नहीं, व्हाट्सएप के ऊपर टाइम ज़ाया करने के लिए नहीं, फेस टू फेस हमारे साथ मुलाकात करें और फेस टू फेस मुलाकात कर करके जो उसके क्वेश्चंस हैं उसको हम आंसर करेंगे और इंशाअल्लाह ताला हो ही नहीं सकता कि वो कन्विंस ना हो और वो इस्लाम कबूल ना करे। क्यों आमिर भाई, आप क्या कहते हैं?
जी बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसे ही बिल्कुल इसमें।
तो वो अगर आएँ हमारे साथ बैठें, बातचीत करें और हम उनको welcome करेंगे और हमारे साथ बातचीत करें। जी नाज़रीन, ये था आज का प्रोग्राम। आप ktv official के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि आप तक हमारे जो नए वीडियोज़ हैं उनकी अपडेट्स जो हैं बर वक्त मिल सकें। आमिर साहब और हसन राना को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।